तो दोस्तों आज है 10 सितंबर 2022 और आज मैं लेके आया हूं आपके लिए Galactico Corporate Service Limited का कंप्लीट शेयर एनालिसिस। और इस कंपनी के ऊपर खासकर वीडियो बनाने के लिए हमें कमेंट किया था ऑल इन वन करके यूट्यूब चैनल है वहां से, ठीक है। तो सो अगर आपका भी कोई क्वेरीज है तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम आपके लिए भी अलग से वीडियो बना सकें। और अगर दोस्तों आप भी इस कंपनी के बारे में कंप्लीट जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो बिना स्किप किए हुए आप इस वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखते रहिए। ये वीडियो आपके लिए भी बहुत ही हेल्पफुल साबित होने वाला है। इस video में दोस्तों सबसे पहले हम इस कंपनी का फंडामेंटल को जानेंगे बारीकी से हर एक चीज़ को, और चार्ट पैटर्न को एनालाइज करके मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको इस वक्त इस कंपनी पर निवेश करना चाहिए कि नहीं। दोस्तों video की शुरुआत में हम इस कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट पर भी एक नज़र डालेंगे। और अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो video के नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैंने लिंक दे दिया है, जिससे आप ग्रो जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में फ्री में अपना ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और video के नीचे डिस्क्रिप्शन पे दिए गए लिंक को यूज़ करके अगर आप ग्रो में अकाउंट ओपन करते हैं तो जैसे ही आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा आपको हंड्रेड रुपीज़ का बोनस मिलेगा ग्रो की तरफ से, जिसका आप चाहे तो शेयर भी बाय कर सकते हैं, चाहे तो उसे अपनी बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफर कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इस कंपनी का फाइनेंशियल रिजल्ट एक नज़र देख लेते हैं। तो ये है इस कंपनी का जून 2022 का फ्रेश क्वार्टरली रिजल्ट, ठीक है। रेवेन्यू पे कंपनी को प्रॉफिट हुआ है इस साल में लगभग चौंतीस परसेंट का, लेकिन नेट इनकम में कंपनी लॉस पे है इकतालीस परसेंट के आसपास। कंपनी का नेट प्रॉफिट मार्जिन यहाँ पे 56 परसेंट लॉस पे है कंपनी इस साल में, ठीक है। कंपनी का ऑपरेटिंग इनकम में भी लगभग साढ़े चौबीस परसेंट, साढ़े छब्बीस परसेंट के आसपास कंपनी को लॉस हुआ है इस साल में। कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू कंपनी का ठीक ठाक है, यहाँ पे 86 परसेंट के आसपास कंपनी इस साल में प्रॉफिट में है। तो चलिए सबसे पहले हम इस कंपनी का फंडामेंटल को समझते हैं, तो मैं लेके चलता हूं आपको स्क्रीनर डॉट इन पे। तो दोस्तों ये कंपनी देखा जाए तो शॉर्टकट में आपको अगर बता दूं ये तो ये कंपनी फाइनेंस और इन्वेस्ट पे काम करता है, ठीक है। ये कंपनी का अगर टोटल आप मार्केट कैप देखेंगे 373 करोड़ का कंपनी का मार्केट कैप है। करंट शेयर प्राइस पच्चीस रुपये पे आ चुका है। हाईएस्ट बनाया था कुछ दिन पहले लगभग नब्बे रुपये के आसपास, और लोएस्ट प्राइस रहा इस साल में इस कंपनी का तीन रुपया तेईस पैसा। कंपनी का प्राइस अर्निंग रेशियो का नंबर्स थोड़ा बहुत अभी भी जो है ऊपर है, तो थोड़ा और वेट करना चाहिए लॉन्ग टर्म के लिए इस कंपनी पे निवेश करने के लिए, क्योंकि प्राइस अर्निंग रेशियो का नंबर्स थोड़ा सा जो है अभी भी मतलब ज़्यादा है। कंपनी का बुक वैल्यू एक रुपया पंद्रह पैसे का है। ये कंपनी आपको डिविडेंड नहीं देता है। इसका रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड का नंबर्स ठीक ठाक है, चौबीस परसेंट के आसपास है, तो बहुत अच्छा नंबर है यहाँ पे। कंपनी का नंबर जो है ठीक है। यहाँ पे रिटर्न ऑन इक्विटी का भी नंबर बहुत ही शानदार है, आप देख सकते हो छब्बीस परसेंट के आसपास है। कंपनी का अगर फेस वैल्यू देखा जाए तो फेस वैल्यू एक रुपये का है। तो थोड़ा सा और स्क्रॉल डाउन करके देख लेते हैं कंपनी का जो भी यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, stock is trading at twenty one point eight times इस बुक वैल्यू। बुक वैल्यू का नंबर्स बढ़ चुका है, आपको ध्यान रखना है। अभी थोड़ा सा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो भी चीज़ें हम हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा रिकॉर्ड कुछ नहीं है। यहाँ पे 2022 का जून का अगर एक्सपेंस देखेंगे, जून के क्वार्टर में 5.02 करोड़ का कंपनी का एक्सपेंस हुआ है और 5.94 करोड़ का कंपनी का सेल हुआ है। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट में कंपनी प्रॉफिट में 0.92 करोड़ का। यहाँ पे अगर नेट प्रॉफिट देखा जाए कंपनी का, तो नेट प्रॉफिट में कंपनी जो है यहाँ पे देख सकते हो 0.74 करोड़ कंपनी प्रॉफिट में है। मैं आपको इस कंपनी का जो है ईयर ऑन ईयर दिखा देता हूँ। इस साल में ईयर ऑन ईयर देखेंगे कंपनी का थोड़ा बहुत बढ़ता गया है 2020 के मुकाबले में। 20 में लगभग थर्टीन पॉइंट सिक्सटी फाइव करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, बट 2021 में इलेवन पॉइंट सेवेंटी एट करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। और फाइनली यहाँ पे देखेंगे तो 2022 में सिक्सटीन पॉइंट ट्वेंटी वन करोड़ का एक्सपेंस हुआ है और उस हिसाब से कंपनी का सेल भी बढ़ गया है। यहाँ पे सिक्सटीन पॉइंट ट्वेंटी वन का एक्सपेंस हुआ है, लेकिन यहाँ पे सेल कितना हुआ है नाइनटीन पॉइंट एटी फाइव करोड़ का। तो कंपनी ऑपरेटिंग प्रॉफिट में three point sixty four crore profit में है। ओवरऑल ठीक ठाक है, बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन कंपनी ठीक ठाक है। यहाँ पे अगर प्रॉफिट देखेंगे तो प्रॉफिट में अच्छा खासा कंपनी को इजाफा हो रहा है ईयर ऑन ईयर, ठीक है। 2020 में देख सकते हो 1.21 करोड़ का से प्रॉफिट हुआ था कंपनी को नेट प्रॉफिट में। 2021 में 2.40 करोड़ का सेल हुआ, प्रॉफिट हुआ है। फाइनली यहाँ पे डबल से भी लगभग डबल के आसपास कंपनी को प्रॉफिट हुआ है 4.53 करोड़ का। तो ईयर ऑन ईयर कंपनी का जो प्रॉफिट ग्रोथ है वो अच्छा है। यहाँ पे मैं आपको इस कंपनी का जो है एक बार बैलेंस शीट दिखा देता हूँ। बैलेंस शीट यहाँ पे 2022 का अपडेटेड नहीं है, लेकिन बैलेंस शीट ठीक ठाक है। 2021 तक देखेंगे तो ठीक ठाक है। 34.65 करोड़ का एसेट और लाइबिलिटीज है कंपनी का। इस कंपनी का एक बार शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं तो शेयर होल्डिंग पैटर्न भी ठीक ठाक है, आप देख सकते हो 71% का शानदार प्रोमोटर्स का होल्डिंग है और 29% के आसपास कंपनी में जो है पब्लिक का होल्डिंग है। हालांकि यहाँ पे एफ आई एस और डी I S कोई नहीं है, लेकिन यहाँ पे जो प्रोमोटर्स का होल्डिंग है वो बहुत ही शानदार है। तो फंडामेंटली ठीक ठाक है, बहुत अच्छा नहीं है लेकिन ख़राब भी नहीं है। फंडामेंटली अच्छा है, लॉन्ग टर्म के लिए आप निवेश कर सकते हैं। लेकिन ये पेनी स्टॉक्स है, आपको ध्यान रखना है। पेनी स्टॉक्स में सबसे ज़्यादा नुकसान होता है और सबसे ज़्यादा प्रॉफिट भी होता है। तो चलिए अभी हम इस कंपनी का चार्ट पैटर्न को एनालाइज करते हैं, देखते हैं क्या रिजल्ट निकलता है। तो चार्ट पैटर्न के मुताबिक अगर मैक्स टू मैक्स देखा जाए तो मैक्स टू मैक्स कंपनी ने 2000% से भी ज़्यादा रिटर्न दिया है, लगभग 2100% का रिटर्न दिया है। 2019 में इसका शेयर प्राइस हुआ करता था एक रुपया पंद्रह पैसा। 19 के बाद ये कंपनी जो है कभी नीचे नहीं गया, लगातार अप ट्रेंड पे ही गया। आप देख सकते हो एक रुपये का शेयर यहाँ पे चार पाँच रुपये तक आ चुका था 2022 तक। फाइनली यहाँ पे अगर आप देखेंगे 2022 अप्रैल तक एक छोटा सा ब्रेकआउट दिया और यहाँ पे छः रुपये का शेयर कितना हो गया, यहाँ पे बत्तीस रुपये जाके एक सपोर्ट मिला कंपनी को, ठीक है। सपोर्ट के बाद उस सपोर्ट को भी तोड़ दिया और यहाँ पे बत्तीस का शेयर सीधा अस्सी रुपया हो चुका है। बट जितना ही तेज़ी से ये शेयर ऊपर गया था, आप देख सकते हो जितना ही तेज़ी से ऊपर गया था उतना ही तेज़ी से नीचे भी आ चुका है। यहाँ पे जो कंपनी है इस तरह के एक सपोर्ट फिर से बनाया है, बट देखते हैं ये सपोर्ट तोड़ पाता है कि नहीं। अगर इस सपोर्ट को कंपनी सपोर्ट लेता है तो ठीक है, नहीं तो आने वाले दिनों में इसका शेयर प्राइस जो है और भी सस्ता होने की चांसेस है लॉन्ग टर्म चार्ट पैटर्न के मुताबिक। मैक्स फाइव ईयर का देखेंगे तो यहाँ पे सेम दिखेगा आपको चार्ट पैटर्न, मैं आपको वन ईयर का दिखा देता हूँ। वन ईयर में कंपनी आपको चार सौ इकतीस परसेंट का शानदार रिटर्न दे चुका है एक साल के अंदर। एक साल पहले इसका शेयर प्राइस पाँच रुपये का हुआ करता था, पाँच का शेयर अस्सी रुपया क्रॉस कर चुका था। फाइनली यहाँ पे फिर से कंपनी, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, यहाँ पे अगर ये सपोर्ट लेता है, सपोर्ट पे खड़ा रहता है तो आने वाले दिनों में ये फिर से अपर सर्किट में जाने की चांसेस है। लेकिन अगर इस सपोर्ट को भी तोड़ के नीचे आता है तो इसका शेयर प्राइस जो और जो है और भी सस्ता होने की पूरी चांसेस है, क्योंकि उसका जो प्राइस अर्निंग रेशियो है अभी भी हाई है, ठीक है। तो सिक्स मंथ का चार्ट पैटर्न के मुताबिक देखेंगे तो भी आपको मतलब साढ़े चार सौ परसेंट के आसपास रिटर्न दे चुका है छः महीने के अंदर, इतना नीचे आने के बावजूद। अगर ये यहाँ इतना नीचे डाउन ट्रेंड पे नहीं आता तो यहाँ पे लगभग हज़ार परसेंट के आसपास रिटर्न आपको दिखता है यहाँ पे, क्योंकि शेयर प्राइस कभी भी देखो कोई भी शेयर गलत नहीं होता है, हमेशा समय आपका सही और गलत का फैसला करता है, ठीक है। अच्छे अच्छे टाइम पे अगर अच्छे शेयर्स पे आपने निवेश किया तो आपको प्रॉफिट में ज़रूर रखेगा, लेकिन अगर आप गलत टाइम पे अच्छे शेयर्स पर, पर भी निवेश करेंगे तो वो भी आपको नुकसान दे सकता है। शेयर्स अच्छा है, फंडामेंटली अच्छा है, वो ज़रूरी है, लेकिन उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है आपका समय। आप अगर सही समय पे निवेश कर सकते हैं तो आपको मुनाफा ज़रूर देता है शेयर, नहीं तो फिर अगर गलत समय पे निवेश करने पे आपको बहुत ज़्यादा नुकसान भी देता है। तो यहाँ पे आपको होल्ड करना है। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करना चाहते हो तो आपको बिल्कुल वेट करना है। ये सपोर्ट, जैसे कि ये थर्टी फोर रुपीज़ के आसपास सपोर्ट बनाया था, ठीक लगभग उसी के आसपास ये कंपनी जो है एक सपोर्ट बनाया है। तो इस सपोर्ट पे देखते हैं कि अपर सर्किट में जाता है या फिर लोअर सर्किट में जाता है। ये सपोर्ट में अगर कंपनी सपोर्ट लेके ऊपर जाता है तो चांसेस है कि ऊपर जाने की चांसेस है इसका शेयर प्राइस। अगर नीचे जाता है दोस्तों तो इसका शेयर प्राइस आपको चार पाँच रुपये में मिलने की पूरी चांसेस है आने वाले दिनों में। वन मंथ के चार्ट पैटर्न के मुताबिक देख सकते हो पचपन परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दे चुका है। जितना ही तेजी से ऊपर गया था ये शेयर जो उतना ही तेजी से नीचे आ चुका है। यहाँ पे पचपन परसेंट से भी ज़्यादा रिटर्न दिया है, नेगेटिव रिटर्न दिया है सिर्फ एक महीने के अंदर। मैक्स फाइव डे के मुताबिक यहाँ पे लगता है कि कंपनी को एक सपोर्ट मिल चुका है। तो अगर इस सपोर्ट में कंपनी एक सपोर्ट लेता है तो ठीक है, नहीं तो फिर इसका शेयर प्राइस और भी सस्ता होगा, ये इसका चार्ट पैटर्न कहता है। अगर आप आज के दिन देखेंगे, सॉरी फ्राइडे के दिन, फ्राइडे के दिन ये कंपनी आपको पाँच परसेंट का अपर सर्किट ज़रूर दिया है, लेकिन आपको ये छोटा मोटा सपोर्ट को बिल्कुल भरोसा नहीं करना है। लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करने के लिए आपको और भी वेट करना है, ठीक है। क्योंकि अगर एक दो दिन में सपोर्ट में अगर तो आप भर भर के बाय करेंगे दोस्तों तो फिर इसका शेयर प्राइस अगर इन फ्यूचर नीचे आता है तो आपको फिर बहुत महंगा पड़ने वाला है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखना है। इस कंपनी को लेकर थे ये हमारा POINT OF VIEW, ये हमारा कोई बाय और सेल का रिकमेंड नहीं है, सिर्फ एक एजुकेशन पर्पस एक जानकारी है, ठीक है। हम अपनी POINT OF VIEW आपके सामने साझा करते हैं, जिस तरह से हमारे पास कमेंट आता है उस हिसाब से हम लोग वीडियो बनाते हैं। तो आपका क्या जानकारी, सॉरी आपका क्या POINT OF VIEW है इस कंपनी को लेके हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक करना, अपने दोस्तों को शेयर करना। मिलते हैं अगले video में एक और ऐसे ही जानकारी के साथ। हमारी वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।